Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ जो टिप्स शेयर करने वाली हूँ वो कुकिंग से रिलेटेड नहीं है, बल्कि आज baking basics की टिप्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही सिंपल एंड बेसिक टिप हैं, बट काफ़ी काम आने वाली टिप हैं। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आपकी बेकिंग काफ़ी इम्प्रूव हो सकती है। आपने सुना ही होगा cooking is an art but baking is a science. अगर बेकिंग साइंस है तो साइंस के अकॉर्डिंग हमें चीज़ों को बहुत ही एक्यूरेटली लेना होता है, यानी कि इंग्रेडिएंट हमारे मेज़र किए हुए होने चाहिए अच्छे से, जितना जिस पोर्शन में उसमें जाना है इंग्रेडिएंट वो करेक्ट होना चाहिए। साथ ही जिस टेम्परेचर में हमें उसे कुक करना है वो भी हमें एक पर्टिकुलर टेम्परेचर या उस लेवल तक टेम्परेचर को पहुंचाकर तभी हमें बेकिंग स्टार्ट करनी चाहिए। इस तरह की छोटी-छोटी चीज़ें हैं, कुछ बेकिंग के टर्म्स होते हैं वो भी जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस तरह की छोटी-छोटी टिप्स हैं जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये baking basics का टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियो।
बेकिंग करते हुए baking soda and baking powder, ये दो इंग्रेडिएंट के नाम तो हमने ज़रूर सुने होंगे, चाहे हम पैनकेक बना रहे हैं, केक बना रहे हैं, मफ़िन या किसी भी तरह की बेकिंग करते हैं, तो ये दो जो इंग्रेडिएंट हैं दोनों सेम तरह के ही दिखते हैं, वाइट कलर के होते हैं। इनमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है इनके काम करने के तरीके की वजह से, और देखने में आप इसे किस तरह से डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये मेरे पास है बेकिंग पाउडर, और बेकिंग पाउडर को जब आप हाथ से इस तरह से छुएंगे, इस तरह से रब करेंगे उंगलियों के बीच में, तो आप देखेंगे कि एक पाउडर फॉर्म आपके हाथ पे जम जाएगा इस तरह से, जिस तरह से कॉर्न स्टार्च का टेक्सचर होता है उस तरह का। तो आप इसे जब हटाएंगे तो ये ऐसे नहीं हटेगा, आपको इसको टॉवल से ही क्लीन करना पड़ता है। तो ये पाउडरी फॉर्म में जो है वो है बेकिंग पाउडर। और बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला सोडा, इसे आप कुकिंग में भी यूज़ करते हैं दालों को गलाने के लिए। ये नमक की तरह होता है बट थोड़ा सा बारीक होता है नमक से, और जैसे मैंने हाथ को क्लीन किया ये एकदम हाथ से झड़ जाता है। इस तरह से ये नमक की तरह होता है जैसे बारीक नमक इजीली फ्लो करता है। अब यहाँ पे ये दो इंग्रेडिएंट हैं, इनमें से अगर एक आपके पास नहीं है तो आप किस तरह से मैनेज कर सकते हैं। तो अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है और आपकी रेसिपी में लिखा है वन टीस्पून बेकिंग सोडा, तो उसकी जगह पे आप four teaspoon baking powder use कर सकते हैं।
यहाँ पर स्क्रीन पर भी डिस्प्ले हो रहा है one teaspoon baking soda equal to four teaspoon baking powder. तो इस तरह से आप किसी भी रेसिपी में अगर वन टीस्पून है तो आप उसको किस तरह से रिप्लेस कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर इस तरह से वन टीस्पून बेकिंग सोडा को आप फोर टीस्पून बेकिंग पाउडर से रिप्लेस कर सकते हैं। तो अगर एक चीज़ आपके पास नहीं है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो वहाँ पर आप बेकिंग सोडा को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी रेसिपी में वन टीस्पून लिखा है बेकिंग पाउडर तो उसकी जगह अगर आपको बेकिंग सोडा यूज़ करना है तो बेकिंग सोडा आपका बहुत ही कम अमाउंट में जाएगा। तो वो अगर one tablespoon baking powder है तो उसके लिए one four teaspoon baking soda हम लेंगे और इसके साथ हम ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन हमारे पास हैं, एक तो लेमन जूस, अगर हम लेमन जूस डाल रहे हैं तो टू टीस्पून हमारा जाएगा लेमन जूस। तो इस तरह से हम रिप्लेस कर सकते हैं। और या तो फिर हम यूज़ कर सकते हैं विनेगर का, तो one four teaspoon baking soda के साथ में हम यूज़ करेंगे वन टीस्पून विनेगर। तो ये सेम तरीके से वर्क करेगा। तो इस तरह से आप बेकिंग पाउडर अगर नहीं है तो बेकिंग सोडा को यूज़ कर सकते हैं किसी भी रेसिपी में। नेक्स्ट स्टेप बेकिंग के लिए है measuring cup and measuring spoon का यूज़ करना, क्योंकि इंग्रेडिएंट अगर प्रॉपर आप नापेंगे नहीं तो उसके रिज़ल्ट अच्छे नहीं आएंगे। क्योंकि अगर ज़रा सा भी उन्नीस बीस हो जाता है आपके मेज़र करने में इंग्रेडिएंट को, तो जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट आएगा वो उतना परफेक्ट नहीं आएगा। तो कई बार जब हम बेकिंग करते हैं, किसी रेसिपी को फॉलो करते हैं, तो हम जब भी इंग्रेडिएंट को यूज़ करें तो प्रॉपर इंग्रेडिएंट लिस्ट चेक करके और उसको प्रॉपर कप्स और स्पून से मेज़र करके ही यूज़ करें, ताकि हम भी खुद की बेकिंग में अच्छे रिज़ल्ट पाएँ। और जब आप कप को या स्पून को फिल करते हैं तो आप उसको बिल्कुल एक इवन लेवल तक फिल करें, जैसे ऊपर से आप जब भी इसको चेक करें तो इस तरह से किसी स्पून की हेल्प से एक्स्ट्रा निकाल लें। तो इस तरह से जो स्पून फिल होगा वो एकदम परफेक्ट रहेगा। और इसी तरह से आप कप को भी फिल कर सकते हैं। और अगर आप लार्ज स्केल में बेकिंग कर रहे हैं तो आप इस तरह के वेइंग स्केल का भी यूज़ कर सकते हैं अपनी बेकिंग को परफेक्ट करने के लिए। नेक्स्ट टिप है इंग्रेडिएंट को लेकर। जो भी इंग्रेडिएंट आप यूज़ करें बेकिंग के लिए, चाहे वो बेकिंग पाउडर है, बेकिंग सोडा, कोको पाउडर या ईस्ट, वो अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। अगर वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है, उसकी एक्सपायरी आप ज़रूर चेक कर लें।
अगर वो फ्रेश है, अच्छी क्वालिटी का है तो रिज़ल्ट आपको अच्छे ही मिलेंगे। नेक्स्ट है, जो भी इंग्रेडिएंट हम बेकिंग के लिए यूज़ करें वो सारे रूम टेम्परेचर पर हों। जैसे कि दूध, बटर, एग हम फ्रिज में रखते हैं तो बेकिंग करने से पहले उन्हें हम बाहर निकाल दें और जब वो रूम टेम्परेचर पे हो जाए फिर हम उन्हें बेकिंग में यूज़ करें। इससे बटर को जब हम क्रीम करेंगे तो वो बहुत अच्छे से क्रीम होगा और बहुत अच्छा रिजल्ट भी देगा। नेक्स्ट है बेकिंग टिन या पैन को प्रिपेयर करना। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप होता है और इसे बेकिंग शुरू करने से पहले ही कर लेना चाहिए। यहाँ पर टिन को आप बटर से ग्रीस कर लें और उसके ऊपर थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लें तो वो अच्छे से प्रिपेयर हो जाता है। या तो बटर लगा के आप पार्चमेंट शीट का भी यूज़ कर सकते हैं, या अगर ग्लास बोल में आप बना रहे हैं, ग्लास का कंटेनर यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आप सिर्फ बेकिंग शीट को ही कवर करके यूज़ कर सकते हैं। इस तरह की पार्चमेंट पेपर या फिर ट्रेसिंग पेपर या फिर बटर पेपर के नाम से शीट मिलती है। ये इजीली किसी भी स्टोर पर आपको मिल जाएगी और ये इस तरह के रोल्स में होती है। तो आप इससे जिस तरह के टिन का साइज़ है उस तरह से आप इसे राउंड में कट करके या स्क्वायर में कट करके यूज़ कर सकते हैं। मैं इस तरह से राउंड टिन के लिए राउंड कट करके रखती हूँ तो काफ़ी इजी हो जाता है। या फिर आप इस तरह का बेकिंग और कुकिंग पेपर ले सकते हैं। ये भी बिल्कुल बटर पेपर की तरह ही होता है और ये रोल में होता है तो इसे यूज़ करना काफ़ी कन्वीनियंट रहता है। तो इस तरह से आप ये चीज़ ले सकते हैं या फिर आप बटर या फिर फ्लावर के साथ डस्ट करके पैन को प्रिपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप मेरी है, आप जब भी बेकिंग करें तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी के स्पैचुला और विस्क पर इन्वेस्ट करें ताकि एक बार जब आप ख़रीद लें तो उसे आप लाइफ लॉन्ग यूज़ कर सकें। तो यहाँ पे सिलिकॉन स्पैचुला बहुत ही अच्छा रहता है और इस तरह के विस्क जो स्टील के होते हैं वो काफ़ी अच्छे रहते हैं, बट इनकी शेप को आप ज़रूर में ध्यान रखें। आगे से बैलून की तरह शेप होनी चाहिए। ये मेरे पास एक पुराना विस्क है और आप इसके देख सकते हैं किस तरह से वायर हो गई हैं। तो पीछे से जब थोड़ा सा ब्रॉड वो होगा और उसकी जो वायर्स हैं वो थोड़ी स्ट्रॉन्ग होंगी तो वो एक बलून का शेप होगा और जब आप इससे विस्क करेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से एयरी होगा बैटर। तो इस तरह के दो या तीन तरह के विस्क आपके पास होनी चाहिए अलग-अलग साइज़ के, या फिर इलेक्ट्रिक विस्क भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास बिल्कुल सिंपल सा नोवा का इलेक्ट्रिक विस्क है जो बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। आठ साल से हो चुके हैं और इसमें यहाँ पर ये मोड बने हैं वन टू सेवन, तो इसमें आप डिफरेंट डिफरेंट मोड यूज़ कर सकते हैं। और ये बहुत ही सस्ता था, फाइव हंड्रेड रुपीज़ का मैंने लिया है। तो आप इस तरह से कोई भी विस्क या फिर इलेक्ट्रिक बीटर यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट टिप है क्रीमिंग को लेके। ये टर्म काफ़ी यूज़ होता है बेकिंग में। क्रीमिंग बटर और शुगर को जब हम मिक्स करते हैं आपस में तो उसे काफ़ी देर तक विस्क करना चाहिए, कम से कम पाँच से सात मिनट, जब तक कि उसका कलर येलो से वाइट नहीं हो जाता। आप यहाँ पर वीडियो में देख सकते हैं और इसे आप विस्क की हेल्प से, हैंड ब्लेंडर की हेल्प से या बीटर की हेल्प से कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोसीजर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रोसेस है प्री हीट करना। आप बेकिंग चाहे तंदूर में कर रहे हैं, अवन में कर रहे हैं, microwave में या फिर कढ़ाई में, आपको प्री हीट करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और प्री हीट करने के लिए टेम्परेचर और टाइम सेट किया जाता है। अवन में अगर आप कर रहे हैं तो 10 से 15 मिनट में अवन प्री हीट हो जाता है। इसी तरह कढ़ाई में अगर आप रेत डाल के रखें तो वो भी 10 मिनट में प्री हीट हो जाता है और अच्छे से टेम्परेचर को रिटेन रखता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रोसेस है प्रूफिंग, जो हम बेकिंग में बहुत ज़्यादा सुनते हैं। और प्रूफिंग का मतलब है डो का राइज होना। जब हम ब्रेड, बन या डोनट्स बनाते हैं तो हम एक बार डो को रेडी करके रख देते हैं तीन से चार घंटों के लिए, जब तक कि वो डबल नहीं हो जाता साइज़ में। तो ये होता है फर्स्ट प्रूफिंग। और सेकंड प्रूफिंग, जब ब्रेड बना रहे होते हैं तो ब्रेड को एक शेप में लाने के बाद उसे बेक करने से पहले दोबारा हम थर्टी टू फोर्टी मिनट के लिए रेस्टिंग टाइम देते हैं, जिसमें वो फिर से फूलता है। तो वो होता है सेकंड प्रूफिंग टाइम। तो इस तरह से जब ब्रेड बनती है तो दो बार ये प्रूफिंग का प्रोसेस होता है, जबकि केक बेक करते टाइम हम एक बार ही राइज होने के बाद उसे बेक कर देते हैं। बटर मिल्क का भी हम काफ़ी सारी बेकिंग रेसिपीज़ में जब हम एगलेस बना रहे होते हैं तो काफ़ी यूज़ करते हैं। और अगर हमारे पास बटर मिल्क नहीं है तो हम उसे इंस्टेंटली कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर one and half cup milk लेके आप उसमें वन टीस्पून डाल दीजिए लेमन जूस, तो वो हल्का सा क्रिडल हो जाता है और यहाँ पर हमारा बहुत ही अच्छा बटर मिल्क रेडी हो जाता है। सबसे लास्ट और बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप है टूथपिक टेस्ट। जब भी हम केक बनाते हैं और केक को हम चेक करते हैं तो या तो वो टिन से हल्का सा लूज़ हो जाए या फिर हम एक टूथपिक को उसके अंदर इंसर्ट करें। अगर वो इस तरह से गीली आती है तो इसका मतलब कि अभी बेक नहीं हुआ है केक अच्छे से। अगर वो क्लीन आती है तो हमारा केक अच्छे से बेक हो गया है। तो इस तरह से थी ये कुछ baking basics. होप आपकी कुछ हेल्प हुई हो इन टिप्स से। अगर आप इसी तरह की टिप्स आगे भी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपके लाइक से ही पता चलेगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया कि नहीं। मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, stay connected, have a nice day.